Welcome to unlimited education दोस्तों, मैं हूं अभिजीत कुमार। हम लोग बात करने जा रहे हैं RRB ALP CBT2 के बारे में, मतलब पेपर 2 के बारे में बात करेंगे। और पेपर 2 में दो पार्ट है, पार्ट ए और पार्ट बी। तो हम लोग पार्ट बी के बारे में बात करेंगे, जिसमें आप लोगों का trade syllabus से एग्जाम होगा और उसमें मिनिमम 35% नंबर आप लोगों को लाना ही है। अगर नहीं लाओगे तो पार्ट ए में टॉप भी कर जाओगे तो आप लोगों का सिलेक्शन नहीं होगा। ओके, आज का जो ट्रेड डिस्कस करने जा रहे हैं हम लोग, refrigeration एंड air conditioning, इसका हम लोग सिलेबस के बारे में बात करेंगे। पहले आप लोग सिलेबस जान जाओ क्या है सिलेबस, फिर उसके बाद हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। ओके, और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, उसको ज्वाइन कर लेना अगर आप लोगों को कोई भी चीज का PDF चाहिए तो। Facebook page आप लोग लाइक करो जा करके, ताकि आप लोग इंगेज हो जाओगे, कोई भी पोस्ट डालेंगे तो आप लोगों को दिखेगा। ओके, चलो फटाफट स्टार्ट करते हैं। मैंने ELECTRICIAN, ELECTRONICS FITTER का लेक्चर डाल दिया है, उसमें मैंने सारा कुछ बता दिया है, लेकिन आप लोग देखे होगे या नहीं देखे होगे उसका कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि एयर कंडीशनिंग वाले बच्चे ELECTRICIAN का लेक्चर क्यों देखेंगे, सही बात है ना। ठीक है, तो कमेंट के बेसिस पे जो भी कमेंट मिला है मुझे, काफी बच्चों को काफी चीज कंफ्यूजन है, तो मैं आप लोगों को जल्दी जल्दी क्लियर कर देता हूँ। फिर हम लोग सिलेबस के बारे में देखेंगे कि क्या क्या सिलेबस है। तो देखो, सेकेंड स्टेज सीबीटी जो होगा आप लोगों का पेपर 2, उसमें दो पार्ट है, पार्ट ए और पार्ट बी। तो कुछ बच्चों का कंफ्यूजन था कि सर पार्ट ए और पार्ट बी एक ही दिन होगा, तो हाँ एक ही दिन होगा। टोटल 2.5 घंटा का आपका एग्जाम चलेगा एक ही दिन, पार्ट ए भी और पार्ट बी भी। ठीक है, पार्ट ए आपका 1.5 घंटा का होगा, जिसमें 100 क्वेश्चन होगा। और देखो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि पार्ट ए के नंबर पे ही आपका सिलेक्शन होगा, लेकिन कंडीशन है कि पार्ट बी में आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स लाना ही पड़ेगा, नहीं तो आप टॉप भी कर जाओगे पार्ट ए में, आप लोगों का सिलेक्शन नहीं होगा। ठीक है, पार्ट ए में 4 सेक्शन है, maths, general intelligence and reasoning, basic science and engineering, general awareness on current affairs. तो ये तो चलो आप लोगों का तैयार होगा, ये भी तैयार होगा, ये भी तैयार होगा, लेकिन यहाँ पे जनरल साइंस था पेपर 1 में, पेपर 2 में बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग कर दिया है। मार्केट में कोई ढंग का किताब अभी तक आया नहीं है। ठीक है, लोगों को नेट पे भी नहीं मिलेगा आपको कुछ, यूट्यूब पे भी आपको कोई ढंग का लेक्चर नहीं मिलेगा। और ये काफी इंपॉर्टेंट सेक्शन है, आपका 1/4 हिस्सा कवर करता है, तो इसमें जितना नंबर लाओगे उतना आप लोगों को फायदा होगा। तो बच्चों में काफी कंफ्यूजन है, हलचल है, समझ में नहीं आ रहा कि कहाँ से पढ़ना है, क्या पढ़ना है। ठीक है, तो मैंने स्टार्ट कर दिया है बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग। आप लोग प्लेलिस्ट चेक करना, आप लोग कुछ भी करना अपना प्लेलिस्ट चेक करना, बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग का प्लेलिस्ट चेक करना मेरे चैनल पे, वहां पे जो वीडियो मिलेगा आप लोग वो देखना, वो सारा का सारा video basic science and engineering का ही है। अभी तक मैंने 2 वीडियो डाला है, पहला सिलेबस क्या है बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग का, और दूसरा लेक्चर नंबर 1 डाल दिया है यूनिट्स एंड मेजरमेंट का, ठीक है, तो आप लोग उसको देखना। और आप लोगों का ट्रेड है एयर कंडीशनिंग एंड refrigeration, तो आप लोग अपना ट्रेड का प्लेलिस्ट चेक करना, उसमें जो भी वीडियो मिलेगा देखना, बाकी वीडियो नहीं भी देखोगे दूसरे ट्रेड का वीडियो तो चलेगा, लेकिन अपने ट्रेड का वीडियो आप लोग देखना। पार्ट बी का जो पेपर होगा वो होगा आपका 1 घंटा का, जिसमें 75 क्वेश्चन है और आपको 35% नंबर किसी भी कीमत पे लाना पड़ेगा। ओके, सिलेबस कहाँ से लाना है? तो सिलेबस लाना है DGET के साइट से, साफ साफ लिखा हुआ है, मतलब DGET के साइट पे एयर कंडीशनिंग एंड refrigeration का सिलेबस जो दिया हुआ है उसको आपको कंप्लीट करना है, उसी से आप लोगों का पेपर आएगा। ओके, चलो, कुछ बच्चों का कंफ्यूजन था कि सर 10+2 वाले का ELECTRICIAN और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वालों का ELECTRICIAN का पेपर एक होगा या अलग अलग? तो एक ही होगा। ELECTRICIAN ट्रेड है आपका, तो आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से हो या PCM से हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप लोगों का एक ही पेपर होगा। ठीक है, कुछ बच्चों को लगता है कि वो PCM वाले ELECTRICIAN, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स और वायरमैन का जॉब ले लेंगे, तो नहीं, आप लोग सिर्फ इस तीनों से पेपर दे सकते हो। जॉब आपको वही मिलेगा जो 70 और 71 नंबर में लिखा हुआ है आपका। ठीक है, चलो सिलेबस देखते हैं। इसका PDF आपको मिलेगा टेलीग्राम पे, तो आप लोग ज्वाइन कर लेना। पहला चैप्टर है इंट्रोडक्शन ऑफ ट्रेड, दूसरा फिटिंग टूल। फिटिंग टूल, अब देखो एक मजेदार बात, आपका ट्रेड का नाम है air conditioning and refrigeration, but fitter में ये चीज फीटर में भी है, ये चीज फीटर में भी है, ठीक है, ये चीज आपका डीजल मैकेनिक में भी है, ओके, ये चीज आपका डीजल मैकेनिक में भी है, और ये चीज आपका refrigeration में भी है, refrigeration में भी है। समझने का कोशिश करना। तो अब इसके लिए अलग लेक्चर, इसके लिए अलग लेक्चर, इसके लिए अलग लेक्चर बनाना पॉसिबल नहीं है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, अपने चैनल पे प्लेलिस्ट बना दे रहा हूँ refrigeration ट्रेड के नाम से, डीजल मैकेनिक्स ट्रेड के नाम से और फीटर ट्रेड के नाम से। ठीक है, अब मान लो मैं एक वीडियो बनाया आपका टूल्स के बारे में। अब टूल्स इसमें भी आता है, इसमें भी आता है और इसमें भी आता है। ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, इस वीडियो को जो टूल्स पे बनाऊंगा उसको इस प्लेलिस्ट में भी डाल दूंगा, इस प्लेलिस्ट में भी डाल दूंगा, इस प्लेलिस्ट में भी डाल दूंगा। ठीक है, आप लोगों को भटकने का जरूरत नहीं है। अगर आप लोगों का ट्रेड है refrigeration, तो आप लोग चुपचाप refrigeration का प्लेलिस्ट खोलो और उसमें जितना वीडियो मिलेगा आप लोग देख लेना। आप लोगों को फीटर का ट्रेड का वीडियो और डीजल मैकेनिक के ट्रेड का वीडियो देखने का कोई जरूरत नहीं है। अपना ट्रेड, डीजल मैकेनिक वाले अपना ट्रेड, फीटर वाले अपना ट्रेड, ELECTRICIAN वाले अपना ट्रेड, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक वाले अपना ट्रेड, refrigeration वाले अपना ट्रेड, सब अपना अपना ट्रेड का प्लेलिस्ट खोलो और उसमें जो भी वीडियो आपको मिलेगा वो आप लोग देखना, ठीक है। इसको आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। चलो ये सारा सेक्शन है, ये सारा 2 साल का आईटीआई का कोर्स है, तो आपको तो आईटीआई नहीं कंप्लीट करना है, आपको रेलवे में जॉब चाहिए, 35% किसी तरह से आपको नंबर लाना, एमसीक्यू क्वेश्चन रहेगा, तो हम लोग उसी हिसाब से पढ़ाई करेंगे। इतना सारा डिटेल्स आप देख रहे हो, तो हम लोग को ये सारा चीजें से देखो, वोल्ट मीटर क्या होता है, एमीटर क्या होता है, ओम मीटर क्या होता है, वाट मीटर क्या होता है, एनर्जी मीटर क्या होता है, ये सारा आपको तुरंत हो जाएगा। ये सारा चीज 5 मिनट का काम है, ठीक है। तो इसको आप लोग को नहीं देखना है, आपको बस एक ओवरव्यू दिखा रहे हैं कि ये सारा सिलेबस आपके DGET के साइट पे डाला हुआ था एयर कंडीशनिंग एंड refrigeration में, ठीक है। तो जैसे इलेक्ट्रिकल, ये भी आपको पढ़ना है। अब बताओ, ये सारा चीज ELECTRICIAN वालों को भी पढ़ना है, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों को भी पढ़ना है, और आपको एयर कंडीशनिंग एंड refrigeration वालों को भी पढ़ना है। तो काफी लोगों को कंफ्यूजन होता है कि सर मेरा refrigeration है तो क्या हमको सिर्फ refrigeration से आएगा? तो देखो इसका कोई जवाब नहीं है, आएगा आपको सिर्फ refrigeration से ही। बात सही है कि सिर्फ refrigeration से आएगा, लेकिन refrigeration का वो सिलेबस से आएगा जो सिलेबस DGET के साइट पे है। तो refrigeration में ही इलेक्ट्रिकल का ये सिलेबस डाला हुआ है DGET के साइट पे, तो आप ये कह सकते हो कि refrigeration से ही आएगा, ठीक है। ये नहीं कह सकते कि इलेक्ट्रिकल से आएगा, आएगा refrigeration से ही, लेकिन refrigeration के उस सिलेबस से आएगा जो सिलेबस DGET के साइट पे है। समझ गए होंगे आप लोग। चलो देखो इलेक्ट्रॉनिक्स भी है, इलेक्ट्रॉनिक्स भी है आपका, तो ये भी आपको पढ़ना पड़ेगा। अब ये इलेक्ट्रॉनिक्स वाले भी पढ़ेंगे और एयर कंडीशनिंग एंड refrigeration वाले भी पढ़ेंगे, इसीलिए इसका एक ही सॉल्यूशन निकला मेरे पास कि आप लोगों का अलग अलग प्लेलिस्ट बना देते हैं ट्रेड का, अपना अपना ट्रेड का प्लेलिस्ट खोलो, जो वीडियो मिलेगा उसको देखो। ये मेरा काम है, इलेक्ट्रॉनिक्स का वीडियो मैं इलेक्ट्रॉनिक्स के प्लेलिस्ट में भी डालूं और refrigeration के भी प्लेलिस्ट में डालूं, ये मेरा काम है। आपका काम है अपना प्लेलिस्ट खोलना और पढ़ाई करना। वेल्डिंग, अब बताओ ये वेल्डर का आता है और इसमें भी आपको पढ़ना है, ठीक है। समझ गए होंगे सारा बात। बेसिक refrigeration देखो ये आप लोगों का यहाँ से स्टार्ट हो रहा है चैप्टर नंबर 6 से, 1 to 5 भी इंपॉर्टेंट है, वो भी सिलेबस में, वो भी पढ़ना पड़ेगा। तो बेसिक refrigeration हो गया आपका। रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेटर में ही रेफ्रिजरेटर होता है single door, double door, compressor, motor, condenser, dryer, expansion valve, evaporator, refrigerant, ये सारा चीज आपका इसी में आता है। थर्मल इंसुलेशन उसी टॉपिक में, ठीक है। विंडोज एयर कंडीशनर होता है, उसके बाद आपका उसी का ये पार्ट है सारा। आपको ये सब देखना नहीं है, आपको ये सब नहीं देखना है, ओनली ये सब से रिलेटेड जो क्वेश्चन होगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ये सब से रिलेटेड हम लोगों को सिर्फ वो फॉलो करना है, ओके। चलो कार एयर कंडीशनिंग ये देखना है, कॉमर्शियल कंप्रेसर क्या होता है, वाटर कूल्ड कंडेंसर क्या होता है, कूलिंग टावर क्या होता है, वाटर ट्रीटमेंट क्या होता है, expansion valve, evaporator, water cooler, ठीक है, ice cube machine, cold storage, cold storage का नाम आप लोग सुने होंगे। तो हम लोगों को ये सारा चीज देखो, जैसे कंस्ट्रक्शन, तो कंस्ट्रक्शन हम लोग को थोड़े पढ़ना है, एप्लीकेशन पढ़ना है, ठीक है, कैसे करते हैं, जैसे ये डायग्राम थोड़े पढ़ना है, ये सब हम लोगों को नहीं पढ़ना है। तो हम लोगों को नॉर्मल पढ़ना है, एकदम नॉर्मल नॉर्मल की ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन बन सके। इस कोल्ड स्टोरेज का क्या बेनिफिट होता है, चार ऑप्शन दिया हुआ रहेगा, ठीक है, उसमें से एक को टिक करना है, हम लोग को इस तरह से पढ़ना है। तो काफी आसान है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ सिलेबस देख के घबराने का कोई जरूरत नहीं है। डक्ट 19 में तो ये सारा आपका सिलेबस था, ये सिलेबस था। इसका अगर आप लोगों को PDF चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप पे आया, मैं आपको ये PDF provide कर दूंगा, आप लोगों को आइडिया लग जाएगा। अगर आप लोगों के पास कोई किताब है तो आप लोग उस किताब से धीरे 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 देखते रहो। बोलते हैं ना something is better than nothing, तो वो चीज, ठीक है। और रहा सवाल बुक रिकमेंड करने का, देखो ये सारा चीज मुझे अभी आप पढ़ाने दो, अभी 31 तारीख को एग्जाम ही खत्म हुआ है और मार्केट में बुक नहीं आया है। अगर आप बुक खोजोगे तो आपको ITI का वो बुक दे देगा जो 2 साल में बच्चा पढ़ता है, मोटा मोटा वो बुक यूजलेस होता है, आप लोगों के किसी काम का नहीं होगा, तो वो आप लोग नहीं पढ़ो। मैं आप लोगों को प्रैक्टिस सेट करवा दूंगा, मॉडल क्वेश्चन करवा दूंगा, मॉडल सेट प्रैक्टिस करवा दूंगा। अभी मार्केट में आया नहीं है, उम्मीद है कि सारे प्रिंटिंग प्रेस वाले अभी छपाई कर रहे होंगे बुक का, तो मार्केट में आने दो, मैं आप लोगों को बुक रिकमेंड कर दूंगा आने के बाद, ठीक है। अभी मैं आप लोगों को कोई बुक रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, जब आएगा तब मैं रिकमेंड करूंगा। लेकिन लेक्चर अगर आप लोगों का आता है तो आप लोग वो फॉलो करो, क्योंकि लेक्चर में सिलेबस के हिसाब से बनाऊंगा, बुक के हिसाब से नहीं। और कंटेंट कोशिश करता हूँ खुद का रखूं, ठीक है। और क्वेश्चन आंसर जो भी बुक आएगा मार्केट में उससे आप लोगों को अच्छे से प्रैक्टिस करवा दिया जाएगा, कोई टेंशन नहीं। और कोशिश करो आप लोग पार्ट ए पे मेहनत करने का, बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग अच्छे से करो, जितना कर सकते हो उतना, क्योंकि वो सेक्शन काफी टफ है। जनरल साइंस आसान होता है, रट गए काम चल गया, ये इंजीनियरिंग सेक्शन है। और बीटेक वाले भी अब फॉर्म भरते हैं, आप सब लोगों को पता होगा, तो कहीं ना कहीं ITI वाले और डिप्लोमा वाले ध्यान से सुनो, बीटेक वाले कभी नहीं छोड़ेगा आपका। वो लोग 4 साल तक Engineering Drawing पढ़ता है, वो लोगों का जनरल साइंस PCM से रहता है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा अच्छा रहता है। कितना भी वीक स्टूडेंट रहता है वो लोगों को थोड़ा सा जनरल साइंस और बेसिक इंजीनियरिंग और बेसिक साइंस आता रहता है, तो वो लोग स्कोर कर देगा। तो आप लोगों के पास एक ही ऑप्शन है कि आप लोग मेहनत करो, अच्छे से करो, जिस हिसाब से बताएंगे उस हिसाब से आप लोग करो, आराम से होगा, सिलेक्शन कैसे नहीं होगा, बस मन से पढ़ाई करना है, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। आप लोग चैनल पे रेगुलर फॉलो करो, थोड़ा सा आप लोग सब्सक्राइब तो कर ही लिए होगे, थोड़ा सा शेयर कर दिया करो। चैनल पे अभी कम लोग हैं, मैं चाहता हूं कि थोड़े ज्यादा लोग जुड़े ताकि ज्यादा लोगों को फायदा हो, तो आप लोग शेयर कर दो। ओके, लाइक वाइक तो कर ही देते हो, मैं देखता हूँ, लेकिन शेयर नहीं करते हो, अपने अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करो, ठीक है। चलो मन से तैयारी करो, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.